नमस्कार, welcome back to your own channel. You are watching dietitian Lakshmi Dr. Vineet and I am your dietitian and master of pharmacy Lakshmi Yadav. This video is for education purposes only. Kindly visit to your dietitian before taking this diet plan. आज हम बात करने जा रहे हैं dengue fever के बारे में। डेंगू जैसा कि आप सबको पता है ये एक वायरल फीवर है, तो जो इसके सिम्टम्स हैं वो है हाई फीवर आना, वॉमिटिंग होना, बॉडी पेन होना, प्लेटलेट्स काउंट का शरीर में कम हो जाना। जी हाँ, ये सारे इसके सिम्टम्स हैं। और ये आपका डॉक्टर जो है आपको एक ब्लड टेस्ट करवाता है, उसके माध्यम से पता करता है कि आपको dengue fever है या नहीं। और इसमें आँखों में दर्द भी होता है, हाई फीवर होता है, तो ये सारे सिम्टम्स हैं इसके। आज हम देखने जा रहे हैं कि अगर कोई पेशेंट डेंगू से परेशान है, पीड़ित है, तो उसे कौन से डाइट में चीज़ें ऐड करनी चाहिए, क्योंकि डाइट का dengue fever पर बहुत ही ज़्यादा असर होता है। डेंगू के इलाज में डाइट बहुत ही प्राइमरी और इम्पॉर्टेंट भूमिका निभाती है। सबसे पहला है मॉर्निंग की शुरुआत आपको करनी है पपीते और गिलोय के जूस के साथ। जी हाँ, आपको पपाया और गिलोय का जूस लेना है। आपको लेनी है पाँच पत्तियाँ गिलोय की और पाँच लेनी है पपाया यानी कि पपीते की, और इसको एक ग्लास पानी में प्रॉपरली मिक्स करना है, साफ़ करना है पहले पत्तियों को और उसके बाद उसको छान करके पीना है। अब बात करते हैं breakfast की। नौ बजे करीब आपको breakfast लेना है। आपका breakfast बहुत लाइट होना चाहिए। आप चाहें तो वेजिटेबल दलिया ले सकते हैं दही के साथ, आप चाहें तो उपमा ले सकते हैं ढेर सारी सब्जियों के साथ, चाहें तो वेजिटेबल खिचड़ी ले सकते हैं। दस बजे आपको नारियल पानी या फिर एक ग्लास अनार का जूस लेना है। बारह बजे आपको लेना है वेजिटेबल सूप, जो भी सीजनल वेजिटेबल हैं आपको वो लेने हैं, और साथ में आपको लेनी है थोड़ी सी दाल या फिर आप चाहें तो थोड़े से राइस खा सकते हैं। अगर आपको भूख है तो वेजिटेबल सूप के साथ आप राइस ले सकते हैं, या फिर आप वो सूप बनाते वक्त ही उसमें थोड़ा सा दलिया या राइस और मूंग दाल ऐड कर सकते हैं। ये आपको ध्यान रखना है कि वाटर का जो इंटेक है वो प्रॉपरली होना चाहिए। आप चाहें तो दस बजे एक की जगह दो नारियल पानी भी पी सकते हैं। एक से दो के बीच में आपको अच्छी जो है मीडियम जो है वहाँ पे दाल लेनी है और साथ में आप एक चपाती ले सकते हैं या फिर थोड़े से चावल ले सकते हैं। आपको यहाँ पर दही भी खाना है और इस दही में आपको शक्कर ज़रूर डालना है। अगर आपका ये सब खाने का मन नहीं है तो आप खिचड़ी भी खा सकते हैं दही के साथ, क्योंकि ऐसे में पेशेंट को भूख कम लगती है और वॉमिट जैसा होता रहता है। तो ध्यान रखिए वाटर इनटेक अच्छा होना चाहिए। तो आप नारियल पानी को डाइट में ज़रूर ऐड कीजिए। शाम को आपको लेनी है ब्लैक टी, जिसमें आपको जो है तुलसी जी, काली मिर्च, लौंग, साथ में थोड़ा सा अदरक और थोड़ी सी हल्दी ज़रूर ऐड करनी है और इन सबको अच्छे से पकाना है और लेना है। अगर आप चाय नहीं पीना चाहते तो आप फ्रूट जूस ले सकते हैं या कोई फ्रूट खा सकते हैं जैसे कि पपीता, अनार या फिर एप्पल। ये आपको लेना है शाम को पाँच बजे। इसके बाद बात करते हैं dinner की। जी हाँ, आपको शाम को सात बजे आपका dinner यानी कि रात का खाना लेना है। यहाँ पर भी ढेर सारे वेजिटेबल्स डालकर आप दलिया बना सकते हैं। इस दलिए में आपको ginger, garlic, black pepper, dry fruits भी आप डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स में आप ध्यान रखें ये सारे ड्राई फ्रूट्स सोक किए होने चाहिए। जी हाँ, भीगे हुए बादाम, काजू, किशमिश ये आप डाल सकते हैं। अब आप हल्का हल्का वॉक कीजिए और ये diet plan कम से कम सेवन डेज़ के लिए फॉलो कीजिए जब तक आपका डाइजेशन प्रॉपर नहीं हो जाता, वॉमिट नहीं आपकी बंद होती और आपका फीवर गायब नहीं हो जाता। चलिए अपना ध्यान रखिए, अपने दोस्तों का ध्यान रखिए और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।